हलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे MECD इंडिकेटर क्या होता है MECD इंडिकेटर एक स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग इंडिकेटर है MECD का मतलब Moving, Average, Convergent, Divergent इंडिकेटर है जो कि इस ट्रेडर को By Yourself Position इंडिकेट करने में हल्प करता है यह इंडिकेटर गेराल्ड एपल द्वारा क्रियेट किया गया था in the late 1970 आप यहां Crude Oil January का 5 मिनट चार्ट देख सकते हैं जो कि एक Stock Chart है और ठीक इसके नीचे आप MECD इंडिकेटर देख सकते हैं यह Red Line MECD Line है और यह Blue Line Signal Line है और यह Vertical Bars MECD Histogram है इस इंडिकेटर के द्वारा Trader कैसे अपना Position इनिशियेट करेंगे जब यह Red Line Blue Line को Cross करके नीचे के तरफ आएगी इस Zero Axis के उपर से तो हम इस Position पे अपना Self Position इनिशियेट कर सकते हैं और जब यह Red Line Blue Line को Cross करके उपर की तरफ जाएगी इस Zero Axis के नीचे से तो हम इस Position पर अपना Buy Position इनिशियेट कर सकते हैं इसका मतलब Traders इस Point पे अपना Self Position इनिशियेट कर सकते हैं और Buy करने के लिए Traders इस Point पे अपना Position इनिशियेट करें इसका मतलब MSD इनिशियेट करने से पहले इन Conditions को Properly Check कर लें Sell करने के लिए Red Line Blue Line को Cross करके Downward की तरफ आएगा इस Horizontal Zero Axis के उपर से और Buy करने के लिए Red Line Blue Line को Cross करके उपर की तरफ जाएगा इस Horizontal Zero Axis के नीचे से और इन दोनों के बीच में Proper Gap भी होना चीए मतलब Line Crossing करने के बाद V या X शेप में दिखाई देगा इस तरह से MSD Indicator की Help से Trader Perfect Sell और Buy Points को Determine कर सकते हैं Thank you for watching this video Indicators के बारे में और अथिक जांकारी के लिए Subscribe किजी हमारे चैनल on YouTube और आप हमारे वेबसाइट पर विजिट भी कर सकते हैं www.livetridsystem.co और आप हमारे लिए झाल झाल झाल